Welcome है आपका अपने accountant दोस्त के channel पर जहां आपको professional accountant बनाया जाता है आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं, मेरी Instagram ID है accountant दोस्त यहाँ पर भी मैं useful information शेर करता हूँ चुरू करते हैं Tally with GST course का chapter number first What is Tally? Tally क्या है? What is work of Tally? Tally का काम क्या है? हम जिस software को चलाना सीखने जा रहे हैं, उससे पहले हम यह पता होना चाहिए कि वह software है क्या और उसका काम क्या होता है समझते हैं topic number first से What is Tally? Tally क्या है? Tally एक accounting software है जिससे वेपार के सभी transaction को systematic तरीके से record किया जाता है इसे और अच्छे तरीके से समझने के लिए चलते हैं topic number second पर What is work of Tally? Tally का क्या काम होता है? माल लीजे एक XYZ company है इनोंने Tally software को purchase किया है अब XYZ company की जितनी भी transaction है वे आप Tally software की मदस से systematic तरीके से record रख सकती है जैसे purchase voucher XYZ company ने जितना भी goods purchase किया है या कर रही है उसका record वे purchase voucher में रखेगी Sale voucher XYZ company ने जितना भी goods sale किया है या कर रही है उसका record वे sale voucher में रखेगी पेमेंट वाउचर, XYZ कम्पनी ने किस से कितना पेमेंट किया है, इसका रिकोर्ड वे पेमेंट वाउचर में रखेगी रिसिप्ट वाउचर, XYZ कम्पनी को किस ने कितना पैसा दिया है, इसका रिकोर्ड वे रिसिप्ट वाउचर में रखेगी Creditors Ledger XYZ Company से कौन कितना पैसा मांगता है इसका record वे Creditor Ledger में रखेगी Depter Ledger XYZ Company किस से कितना पैसा मांगती है इसका record वे Depter Ledger में रखेगी Cash Ledger XYZ Company के पास कितना cash आया है और कितना cash गया है इसका record वे Cash Ledger में रखेगी बैंक लेजर, XYZ कंपनी के बैंक में कितना पैसा आया है और कितना पैसा बैंक से गया है इसका रिकोर्ड वे बैंक लेजर में रखेगी Expenses, XYZ company ने किस-किस जगा और कितना पैसा खर्च किया है वे इसका record expenses में रखेगी Income, XYZ company ने किस-किस जगे से और कितना पैसा income किया है इसका record वे income में रखेगी और भी कई तरह के business transaction होते हैं जिससे tally software की मदद से systematic तरीके से record रखा जाता है जिसे हम आगे course में सीखेंगे आशा करता हूँ कि आब आपको समझ आ गया होगा कि tally क्या है और tally software का क्या का काम होता है जोदि आपने accountant दोस्त के channel को subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe करे, bell icon button को दबा दे, video को like करे, comment करे और share करे, बद 10 second का काम है, कर दो मिलते हैं tally with GST course के chapter number 2 में जो है why do accountant need tally, accountant को tally की जरूरत क्यों होती है